नमस्कार, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी Navodaya Times और विश्व हृदय दिवस पर हमारे साथ खास बातचीत के लिए मौजूद हैं डॉक्टर अरविंद मक्कड़। उनसे बातचीत करेंगे। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है। और सबसे पहला सवाल तो यह है कि किस तरीके से अपने हृदय को हम ठीक रख पाएँ, क्योंकि जिस तरीके के आंकड़े बताते हैं कितनी मौतें हो रही हैं वो बहुत चिंताजनक है।
देखिए, हृदय विश्व दिवस पर मैं आप सब, आपके माध्यम से सब लोगों को, खासकर हमारी यंग पॉपुलेशन जो अर्ली थर्टीज़ और फोर्टीज़ में है, उनको ये संदेश देना चाहूँगा कि जो heart disease है एक लाइफस्टाइल डिजीज़ है। ये ऐसा नहीं है कि शरीर में ऐसा कुछ हो गया है, हालाँकि कुछ ऐसे कारक हैं जिनको हम लोग नहीं बदल सकते, लेकिन मेजर फैक्टर इसका लाइफस्टाइल है। अगर हमारा लाइफस्टाइल ख़राब है तो यह डिजीज़ हमें हो सकती है और इस लाइफस्टाइल को चेंज करने से हम डिजीज़ से बच सकते हैं। वो क्या रिस्क फैक्टर्स हैं? मेन रिस्क फैक्टर है जैसा अर्बन रैम्पेंट अर्बन अर्बनाइजेशन है, तीव्रता से शहरीकरण हो रहा है। हमारा लाइफस्टाइल है, हम करियर और पैसे के पीछे इतना भाग रहे हैं कि अपने शरीर पर हम ध्यान नहीं दे रहे। लैपटॉप और मोबाइल्स पर काम कर रहे हैं, चलना फिरना कम हो गया है, हमारा स्लीप साइकिल डिस्टर्ब हो गया है, पूरी नींद नहीं ले पाते हैं या या इरेगुलर स्लीप साइकिल है। जंक फूड बहुत खाते हैं हम लोग, ऑर्डर करते हैं, फ़ोन से ऑर्डर करते हैं, एक सुविधा होने के साथ साथ एक नुकसानदेह भी है। फैटी फूड खाना, रेड मीट खाना, ये सब जो है, स्मोकिंग, अल्कोहल बहुत बड़े रिस्क फैक्टर हैं जिनको हम चेंज कर सकते हैं और इस बीमारी से बच सकते हैं।
डॉक्टर साहब, मौत के आंकड़े की अगर बात की जाए भारत में तो वो कितना है, और जैसे कि हम पिछले चार पाँच सालों से देख रहे हैं कि वो बढ़ रहा है।
देखिए, एक आईसीएमआर के एक एस्टीमेट के हिसाब से इस समय भारत में करीब तीन करोड़ लोग हृदय रोग से पीड़ित हैं और करीब पौने दो करोड़ लोगों की मृत्यु हर साल भारत में इस रोग से होती है। तो यह कोई छोटा आंकड़ा नहीं है, बहुत बड़ी बहुत बड़ा आंकड़ा है यह। और यह जो इंडिया में लोगों को अफेक्ट कर रहा है वो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड जिसको हम बोलते हैं, इंडिया की यंग पॉपुलेशन, वर्किंग पॉपुलेशन, उनमें बहुत अधिक और बहुत सीवियर तीव्रता से हो रहा है, जिससे कि यह सिर्फ इंडिविजुअल का नुकसान नहीं है, देश की प्रोग्रेस में भी यह बाधक है। तो इस इस चीज़ को अगर हम कंट्रोल कर सकते हैं तो यह सबके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
डॉक्टर साहब, एक सवाल ये भी है कि क्या महिलाओं की तुलना में पुरुषों में ज़्यादा हार्ट अटैक आते हैं, और अगर आते हैं तो उसका क्या क्या वजह है इसके मानते हैं आप?
एक उम्र तक पुरुषों को इस बीमारी होने का रिस्क ज़्यादा रहता है। समझ लीजिए करीब 40 टू 45 इयर्स की लेडीज़, हम यह माना जाता है कि इस बीमारी से प्रोटेक्टेड हैं, उनका हार्मोन्स हैं जो उनको एक प्रोटेक्शन देते हैं। लेकिन 40-45 इयर्स के बाद जब वो हार्मोन कम होना शुरू हो जाते हैं तो उनका भी रिस्क उतना ही हो जाता है जितना एक मेल का, या समझ लीजिए आम आदमी का होता है। लेकिन आजकल जो ये हार्मोनल इम्बैलेंस है, हम लोग देखते हैं कि यंग लेडीज़ में भी 40-45 से कम में भी हो रहा है। ये सब स्ट्रेसफुल और मॉडर्न लाइफस्टाइल की देन है। जब ये हार्मोनल इम्बैलेंस उनमें होता है तो उनमें भी 40 साल की कम उम्र में भी ये रिस्क हो सकता है। इसलिए हम सब लोगों को ये सलाह देते हैं कि जो भी 35 साल से ऊपर हैं वो हमेशा रेगुलर अपना हार्ट चेकअप हर साल ज़रूर कराएँ, जिससे कि इसको हम अर्ली स्टेज में बीमारी को पकड़ सकें और उसको आगे बढ़ने से रोक सकें।
डॉक्टर अरविंद, एक सवाल ये है कि ये कहा जाता है कि जो अल्कोहल है उसको एक लिमिट की मात्रा में अगर लिया जाता है तो वो हार्ट के लिए अच्छा होता है, क्या ये सच है?
देखिए, अल्कोहल के बारे में बहुत सारी ये, ये, ये मिसकंसेप्शन या भ्रांति मैं कहूँगा कि अल्कोहल heart disease को बचा नहीं सकता, और एक निश्चित मात्रा में अल्कोहल जो जिसको आप ना के बराबर ही समझ लीजिए, एक ड्रिंक समझ लीजिए लेडीज़ के लिए और दो ड्रिंक पर डे मेन के लिए, उसको बोला जाता है कि heart disease को प्रोटेक्ट कर सकता है। लेकिन उससे और बहुत सारे रिस्क हो सकते हैं और लाइफस्टाइल डिजीज़ हो सकते हैं, एक्सीडेंट्स हो सकते हैं, न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ अल्जाइमर जैसे बहुत बढ़ रहा है, उसका रिस्क बढ़ सकता है, कैंसर का रिस्क बढ़ सकता है। यह नहीं कहा जा सकता कि किसी को अगर heart disease हो रहा है या किसी को heart disease नहीं है, अगर वो अल्कोहल लेना शुरू कर दे तो ठीक हो जाएगा, वो नहीं है। इनफैक्ट जो लोग अल्कोहल लेते हैं उनको यही एडवाइस किया जाता है कि अगर वो छोड़ दें तो बहुत बढ़िया है, नहीं छोड़ सकते तो उसको लिमिट अपनी कम करें, उसको जो सेवन है उसका कम किया जाए।
डॉक्टर साहब, एक सवाल ये भी रहेगा कि इस विश्व हृदय दिवस से अगर बात करें तो कैसे लाइफ स्टाइल में चेंज किया जाए जो कि आज से ही शुरू कर दिया जाए, ताकि जो आंकड़ा है वो बहुत बड़ा है उसको कम किया जा सकता है और लाइफ स्टाइल को और बेहतर बनाया जा सकता
सबसे पहला तो मैं ये कहूँगा कि अपने रिस्क फैक्टर्स को जानें, अपने हृदय को जानें। वो रिस्क फैक्टर जानने के लिए कुछ जैसा शुगर है या ब्लड प्रेशर है या कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बॉडी में बढ़ी है, उसको हम कंट्रोल कराएँ डॉक्टर से चेकअप करा के। और एक बहुत बड़ी जो चीज़ है वो है लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है इसमें। लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में हम किसी ना किसी तरह की एक्सरसाइज को अपनी डेली जीवन शैली में उसको अपनाएँ, फैटी फूड अवॉइड करें, फ्रेश फूड खाएँ, जंक फूड को सिरे से ना कहें, रेड मीट है उसको अवॉइड करें और स्मोकिंग, अल्कोहल उसको कम किया जाए। स्ट्रेस है जो आपकी लाइफ में उसको किसी तरीके से कम कर सकते हैं मेडिटेशन करके, ग्रुप बनाकर। अपना स्लीप पे खास ध्यान दें क्योंकि बॉडी की जो रिपेयर है वो ड्यूरिंग स्लीप होती है, तो कम से कम छः से आठ घंटे की निद्रा बहुत ज़रूरी है। अपना ऐसा कुछ बैकअप बनाएं, स्ट्रेस बस्ट जिससे आप कर सकें, अपने स्ट्रेस को कम कर सकें, चाहे आपका कोई ग्रुप है या कोई एक्टिविटी है या फैमिली में है जिससे आप बात कर सकें और आपका स्ट्रेस कम हो सके। अगर ये सब चीज़ें हम कर सकते हैं तो मुझे उम्मीद है और पूरा विश्वास है कि इस डिजीज़ को हम बहुत हद तक कंट्रोल कर सकते हैं।
धन्यवाद डॉक्टर साहब बातचीत के लिए। तो विश्व हृदय दिवस पर किस तरीके से अपने हार्ट को आप स्वस्थ रख सकते हैं, इन तमाम सवालों के जो जवाब हैं वो डॉक्टर अरविंद मक्कड़ ने दिए हैं कि कैसे आप विश्व हृदय दिवस से अपने आप को और सुरक्षित रखें और जो मौत का आंकड़ा है जो चौंकाने वाला है उसको हम अपने देश में कम कर सकते हैं। सहयोगी रुपेश नेगी के साथ रवि कैंतुरा, देहरादून।